तो मूवी का नाम देखकर आपको पता चल ही गया होगा किस मूवी की में करेक्टर प्रीस्ट है ये प्रीस्ट वेंपायर हंटिंग करते हैं और इसी तरह एक रात ये सब वेंपायर्स को ढूने निकले होते हैं पर वेंपायर्स ने इनके लिए चार बचार होता है और एक वे वेंपायर्स रहते तो एक साथ थे लेकिन इन में काफी हेट थी ये उसे से काफी नफरत क्या करते थे हमेशा लड़ते रहते थे जिस शहे में इस सब लड़ाया हो रही थी वहां का पीस बिलकुल खराब हो चुका था वेंपायर्स ने इंसानों को मार ना शुरू करे दिया और इंसानों के लिए ऐसी सराउनिंग किसी ख़त्रे से खाले बिलकुल नहीं थी यूखे एंसानों और वेंपायर्स के रहने का तरीका बिलकुल अलग था इसलिए इनसानों ने पनी जान बचाने के लिए एक डिसियाँ लिया उन्होंने खुटको एक चुर्श में बंद क किया करते थे, कि मुआ उस ग्रेट प्रेस्ट में हर तरह की सिल थी, वो विम्पायर्स से काफी अच्छे तरीके से लड़ सकता था, अग्जक उन ग्रेट प्रेस्ट को पता चला कि वंपायर्स ने कितना फसाद मचा रखा है तो उन्हें वंपायर्स को पगड़कर बंद कर दिया उसके बाद से सिटी में हर तरफ पीस हो गया कोई पर लड़ाई नहीं करता था और नहीं वहां पर कोई अप वंपायर था तो लोगों को भी जान का खत्रायां डर नहीं था लेकिन इसकी वज़ा से कई सारे प्रेस्ट अनिम्प्लॉइड हो गए और अपना प्रोफेशन चोड़ गए पन में से कई प्रेस्ट पूर हो गए को उसने फार्मिंग स्टार्ट कर दी और डिफरेंट प्रोफेशन्स अपना लिये ताकि कि किसी तरह तो अपनी जिए सकें अब हमें एक फैमिली दिखाए जाती है एक कपल होता है और उनकी पीटी होती है जिसका नाम लूसी होता है वो फैमिली बहुत स्यादा हार्ड वर्किंग थी और ऐसे लगता था जैसे हर टाइम साड रहती हो अब एक तिन वह कपल बैठा ख पादर के उसे को ठंडा करती है और खाने की मैनर्स बताती है बुनत बातें करी रही होते हैं कि समीन में मूफमेंट होने लगती है जैसे अर्थ को इका रहा हो सब लोग काफी डर जाते हैं उन लोगों को पता चल चुका था कि अब वेंपाइर्स आने वाले हैं लूसी के पेरिंस लूसी को पेस्मेंट में बंद कर देते हैं और खुद वो उपर ही होते हैं अब उपर वेंपाइर्स का अटेक हो जाता है लूसी के फादर और मदर दोनों मारे जाते हैं लूसी काफी रोने लगती है वेंपाइर्स भी वहां पर आते हैं वो लूसी को वहां से नि यानि लुसी की दोस्ति शहर भे रहा करता था वो प्रेस्ट का एक्ष्ट ये रहा करता थहूं प्रेस्य उसी मैं नहीं थम्ध on औरता है अब जिस प्रेस्जज दोस्तिqu CO आई यानि लो सी कि आठेक हुआ ठाइकना ने प्रेस्ज एक हैं इसकी मारी की P प्रेस्ट खामोश रहता है कुछ नहीं कहता वो सीधा चर्ट चाहता है और अपने गुरू को बिताता है यह सारी सिच्वेशन जो उसने सुनी तो गुरू कहता है कि वेंपाइर्स का हमला इंपॉसिबल है वो सब कैथ हैं तुम तो इस बात को जानते हो वो कैसे किसी पर अट लूसी को किटनैप करने माला कोई और नहीं बलकि एक इनसान था वो काफी जालिम यानि क्रॉल था वो लूसी से कहता है कि तुम यहां से बाहर नहीं जाओगी और अगर तुम गई तो मैं तुम्हारी राहों में खत्रे ही आएंगे यानि तुम्हारा रास्ता मुश्किल हो लेकिन वह प्रेस्ट काफी स्किल्फल तरीके से अन दोनों आतमयों को मार डालता है क्योंकि वह कुसी से नहीं डडरता था वह वंपायर्स तक से लेरना जान पाथा तो इंसान उसके लिए क्या चीज़ते हैं ठीव वहां से उठता है और एक ओत लेता है कि वह लुषी को बचा करीब वापिस आएगा, उसके पास काफ़े अड़वांस वीपन्स और काफ़े सूपर बाइक होती है, उन्हें सारे वीपन्स लेकर उस पाइक पर चल देता है, वह लुषी को बचाने के लिए काफ़े विलिंग इसलिए वो लुषी के घर जाता है जहां से वो किटनैप की गई थी और उसके बाद साथ में वो लुषी के दोस्त को भी ले लेता है अब यह लोग मिलकी लुषी के डैट के पास जाते हैं जो के काफी इंजर्ट थे यहां पर प्रेस्ट लुषी के फादर से प्रामिस करता ह कि मैं आपकी बेटी को डून कर लाँगा अब यहां से निकलने से पहले प्रेस्ट लूसी के दोस्ट को कहता है कि मेरा अकीला जाना बेटर होगा लेकिन लूसी का फ्रेंड कहता है कि मुझे भी बहुत अच्छा कामाता है मैं भी विंपायर्स को मार सकता हूं तो प्रेस्ट को डूनने के लिए जो एक टीन त्यार करनी होगी और वह बाकी प्रेस्ट की टीन त्यार करता है जो कि इस प्रेस्ट को डून कर इसके पास लाने वाले होते हैं दोसे तरफ हम प्रेस्ट और लूसी के फ्रेंड को देखते हैं रास दिमें को किसी के फूट प्रिंट नजर ये कि विंपाइर के वुड़पिन नहीं लग भी ऐसे लगता है जैसे किसी इंसान की हूं उन्हें वहां पर एक आथ कि निखाया देता है जो कि चिकन को काट रहा होता है यानि मुर्विजों के काफी पुरे तिर्गे से पीसी कर रहा होता है वो पर उनसे जा कर पूछता है कि यह पाउं के निशान किस्त के हैं यहां से कोई विंपार कुज़रा है क्या तो आदमन से काफी रूपली बात करता है कि जाओ जाओ मुझे नहीं पता तो प्रीस्ट अब अंदर की दिरफ चाता है और एक पेसमेंड में चला चाता है वहां पर काफी खोफ नाक सादमी होता है जो कि उनको देख के डरने लगता है और कहता है कि यहां क्यों आए हो जाओ यहां से और उसके वाज़ उनके वहां पर मुझोद बाकी लोग भी आ जाते हैं जो कि वहां के सर्वेंट्स थे और उने इस तरह से कैट पर करका गया था इस सुगा के प्रोटेक्शन के लिए ही इसलिए वह सारे लोग प्रीस्ट पर और लूसी के फ्रेंड पर अटेक पिरने आए थे लेकिन आगे से प्रीस भी और लूसी का फ्रेंड उन लोगों पर अटेक करने लगते हैं और एक एक तरके उन्हें मारने लगते हैं प्रीस्ट आखरी बिचे सर्वेंट से पूछते हैं कि अपर तो मुझे लूसी के बारे में बता दो प्रीस्ट आखरी बिचे सर्वेंट के बारे में लूसी का पर है तो सब लोग लूसी को वेस्ट की तरफ लेकर गए हैं लेकिन तब ही वहाँ पर एक हौफ नाक और जाएंक पर इमपार आता है कि कहीं वो लूसी का पूरा पता ना बता दे जिस पर प्रीस्ट को और उसके साथी को काफी वुसाता है लेकिन प्रीस्ट अब लूसी के फ्रेंड को लेकर बैट जाते हैं और सूचने लगते हैं कि वहाँ तक कैसे पहुंचा जाए वो मैप पर रास्तार होने लगते हैं कहते हैं यहां तक का रास्ता तो बहुत फतरनाक है उन्हीं पता चलता है कि जहां पर लूसी को ले जाया गया है वो जगह बहुत मिस्टीरियस है इसके साथ एक पास चुड़ा हुआ है वहाँ पर कभी जंग हुई थी लेकिन उसमें छे वेंपाइर्स पैच गये थी उनको इसलिए नहीं माला गया था त्यूंके वो बहुत वीक थे अब ये दोनों से गबर पहुंच जाते हैं और वहाँ पर एक आदमी से मिलते हैं जो कि काफी बुरा था वह उसके भी लूसी का पूछते हैं लेकिन वह आदमी एक ऐसे वेंपाइर के पास जाता है जो कि पहले तो प्रीस्ट हुआ करता था लेकिन अब एक बहुत बुरा वेंपाइर बन चुका था उसका नाम था ब्लाक हैट वो उनको बताता है कि वो प्रीस्ट और वो बच्चा यानि लूसी का फ्रेंड आपको इसके ढून रहा है कि आप लूसी को उठा कर ले गए हैं तो ब्लाक हैट को बहुत गुसाता है और कहता है कि तो मुझे क्यों बता रहे हो कि गुरू ने तुम लोगों को पकड़ने के लिए प्रीस्ट की एक टीम बनाई है मैं भी उन्हीं में थी लेकिन मैं उन्से अलग हो गई और तुम लोग फिकर नहीं करो मैं जानती हूं कि तुम लोग ठीक काम कर रहे हो लेकिन उसे लड़कर उसे हरा देते हैं अब जैसे जैसे वो लोग आगे बढ़ रहे होते हैं तो प्रीस्टेस अपने स्टोरी सुनाने लगती हैं जैसा कि मैंने आपको पहले पर बताया कि जब फैमपार्स के साथ चंड चेरी थी तो सब फ्रीस्ट के प्रफेशन खतम हो चुके थी फ्रीस्ट काफी वृइब हो गए थी तो तबी ये प्रीस्ट तेस भी कुड़ा उखाने लग दी थी यानि इसकी कंडिशन में बहुत बुरी थी अब जो फ्रीस्ट इसके साथ होता है वो भी बिताता है कि हाँ सबी प्रीस के साथ यही हाल हुआ और ये गुरू ने बहुत बुरा किया और अब भी भी वो मुझे पकड़ नशा रहे हैं सिर्फ इसलिए कि मैं लूसी को ढून रहा हूँ अब जब ये लोग केश से बाहर आते हैं उने पता चलता है कि आगे विंपाइर्स के एक बहुत बड़ी टीम है जो कि इन पर अटेक भी कर सकती है लेकिन इनके केश से बाहर निकलने से पहले ही वो सारे विंपाइर्स एक सिटी की दर्फ चले गए वो सारे लोगों को मारना शुरू कर दिया अब उनको रोखने के लिए तीन प्रीस्ट भी वहां पर गए लेकिन वो विंपाइर्स इतने पावरफुल थे उन्होंने उन तीन प्रीस्ट को भी मार डाला और उनकी बोडी को क्रोस पर लटका दिया सुबो होते ही जब प्रीस्ट लूसी का फ्रेंड और प्रीस्टेस यहां पर पहुंचते हैं और बागी प्रीस्ट के लिए प्रोडीस देखते हैं तो उने काफी दुख होता है और वो समझ चाते हैं कि वंपाइर्स चलती हम पर भी अटैक करेंगे अब यह लोग सारी रिसर्श करते हैं कि वंपाइर्स यहां पर कैसे आया तो ने बता चलता है कि वो ट्रेंड के थो हुआ थे अगर लोग वेपन्स त्यार करने लगते हैं कि वंपायर्स को किसी पी तरह यहाने से रोकेंगे वो दोशी तरफ हमें लूसी दिखाई जाती है जिसके साथ कोई ब्लैक हैट वेंपायर होता है वो से कहता है कि तुम खाना खाओगी उसके बाद ब्लैक हैट कहता है कि चलो मैं तुम्हें एक स्टोरी सुनाता हूँ ज्यादा जरूरत है प्रचानती हो कि मैं तुम्हें यहां पर क्यों लाया हूँ ताकि इस सारे कामें तुम मेरी मदद कर सको और मैं यह भी जानता हूं कि वह प्रीस्ट में बचाने यहां पर जरूर आएगा और मैं उसकी भी हैड़ पलूँगा दूसरी तरफ लूसी का फ्र के आने का खत्रा था अब हो लोग ट्रेंड के पास पहुंचाते हैं तभी यूसी का फ्रेंड पर कर लेता है और कहता है कि जो भी हूँ चाहे मेरी दोस्ट वेंपार भी वेंगी हो लेकिन आम उसे नहीं मारेंगे तो प्रेंड उसे कहता है कि अच्छा तुम ऐसा नहीं कि सिकेंडर वेंपार से वो उसमें बॉम्म्स फिक्स करने लगते हैं च्छत पर वो प्रेंड शर्च आता है जहां पर ब्लैक है फंपार भी होता है अब यहां पर हमें ब्लैक हैट वेमपायर के असलिवत पता चलती है याद है मुवी के स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि एक प्रीश वेमपायर के ट्रैप में बस्किया था और उसे कोई नहीं बचा पाया सब को लगा कि वो मारा गया लेकिन बाद में उसे वेमपायर बना दिया और अपने पर पफस के लिए यूज किया और अची और यह वेमपायर के स Rule 9 एज में बच्खच के वहां पर काफी जादा Servants आते हैं जोके Vempires कही थे और वो Priestess awarded and Lucy के Laosie के Friend पर Attack करने लगते हैं लेकिन Priestess उनको हरा देती है इसी तुरां Black Hat Priest को Trinn के अंदरगा धेता है वहां पर लुसी भी होती है जो किसी Vampire के कुझे में भूती और चला रही होती है प्रीस्ट लूसी को बचाने की कोशिश करते हैं और लूसी भी उसे आफ लगा देती है जिस्तों से पकड़ रखा था उसके बाद उसके सामने ब्लैक हैट आता है लूसी उस पर चाको चलाने की कोशिश करती है लेकिन नहीं ब्लैक हैट काफी चलाग था, वो खुद को चाको लगने ही नहीं देता, ब्लैक हैट उसी चाको से प्रीस्ट को काफी जखने कर देता, और फिर लूसी को वाल शेले कर चला जाता है, ब्लैक हैट लूसी को ने साथ टTeर रेंड के छट पर ले आया था, जहांपर उसे काट कर उसे भीफ एमपायर बनाने वाला था लेकिन तभी नीचे से प्रीस्ट में हिम्मत आती है और वो ट्रेन के चट पर आता है और उसके पास क्रोस साइन वाला एक ब्लीड होता है जो कि वो सीधा ब्लैक हैट की दरफ फैंकता है इस वज़ा से लूसी पे स्लिप हो जाती है वो ट्रेन से गिरने ही वाली होती है कि तभी उसे प्रीस्ट बचाता है लेकिन ब्लैक हैट अभी प्रीस्ट को मारना चाहरा होता है तभी प्रीस्ट टेस पाइक पर आ जाती है वो काफित तेजी से आ रही होती है और ये सेंग काफी रूता है वो पाइक को ट्रेंड के सामने ले कर आ रहे थी ताके दोनों अबильस में टकराएंग और बहुत बड़ा प्रेश हो और ऐसा ही होता है इतनी पेज़ वाइक जिब ट्रेंड से टकराती है तो ट्रेन क्रेश हो जाती है और उसमें सारे वेंपार्ज मारे जाते हैं लगी अब ब्लैक हैट भी नहीं बचा था वो भी मारा जा चुपा था फिर हम कुछी मिनट सपार्ट का सीन देखते हैं जब प्रीस ने लूसी को अपनी कोद में लिया होता है लूसी का फ्रेंड मी लूसी को ऐसे देखकर काफे खुश होता है और प्रीस्ट प्रीस्टेस की दिरफ देखकर स्माइल बास करता है कि तुमने काफे अच्छा काम किया और फाइनली वो लोग अब सिकसे सुनते ही उन्होंने अपना मिशन पूरा कर लिया था और लूसी को बच्चा लिया था सबसे बड़ी बात तो ये कि अब ब्लैक हैट भी नहीं रहा था वो वाँ से सीधा प्रिस्टेस के पास जाते हैं और उसे कहते हैं कि हम अपने कहलेता टीम बनाएंगे जो कि वेंपार्स को हंट किया करेगी और इसे के साथ ये मुवी यहीं परंट होते है